बीबीसी दुनिया में आज देखिए तालिबान के कब्जे के बाद कैसे बदल रही है Afghanistan के लोगों की ज़िंदगी। हज़ारों लोग देश छोड़ने को बेताब, जो पीछे रह गए, कैसी है उनकी ज़िंदगी? महिलाओं के लिए नए तालिबान राज के क्या है मायने? क्या तालिबान के वादों पर है उन्हें भरोसा? स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में। मैं आपके साथ Payal Bhuyan. का स्टोरी में आज दिखाएँगे Afghanistan से ग्राउंड रिपोर्ट। लेकिन पहले आज की हेडलाइंस। पश्चिमी देशों को तालिबान की चेतावनी, इकतीस अगस्त तक करे Afghanistan खाली। कहा, इस तारीख के बाद रुकना Afghanistan पर कब्जे के तौर पर देखा जाएगा। WHO के मुताबिक काबुल हवाई अड्डे पर प्रतिबंधों के चलते देश तक नहीं पहुँच पा रही मेडिकल सप्लाई। ईरान ने तालिबान की अपील के बाद शुरू की Afghanistan को तेल की आपूर्ति। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, आंदोलन की वजह से सड़कें नहीं रखी जा सकती बंद। कहा, किसान आंदोलन का हल निकाले सरकार। कृषि कानूनों के विरोध में लंबे समय से दिल्ली सीमा पर बैठे हैं किसान। चीन में सुधरे हालात, आज कोरोना का एक भी नया मामला नहीं आया सामने। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष अपने सदस्य देशों को महामारी से निपटने में मदद करने के लिए देगा साढ़े छह सौ अरब डॉलर्स की वित्तीय सहायता। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज बीबीसी दुनिया में। तालिबान के कब्जे के बाद से अब तक काबुल एयरपोर्ट पर लोगों का हुजूम लगा हुआ है, इस उम्मीद के साथ कि शायद उन्हें Afghanistan से बाहर निकलने का मौका मिल जाए। हजारों लोग देश से बाहर जाने में कामयाब रहे, पर लाखों लोग अब भी वहीं हैं। नए हालात से तालमेल बिठाते लोग कैसे जिंदगी गुजारें? तालिबान के वादों पर भरोसा करें या ना करें? खासकर महिलाओं के जहन में कई सवाल हैं। इन सब के बीच अब America का अगला कदम क्या होगा, इन सब की चर्चा आज कवर स्टोरी में। कवर स्टोरी की शुरुआत करें इससे पहले जान लेते हैं कि तालिबान ने America को क्या चेतावनी दी है।
I think they should withdraw from Afghanistan and uh, leave the let the Afghan people uh, start a new chapter of peace and reconstruction.
मुझे लगता है कि उन्हें Afghanistan से चले जाना चाहिए और अफगान लोगों को शांति और राष्ट्र निर्माण का एक नया अध्याय शुरू करने देना चाहिए। इस बात का कोई औचित्य नहीं है अगर वो ये कहें कि वो यहाँ पर उन अफगान लोगों के लिए हैं जिन्होंने उनके साथ काम किया है और उन्हें अभी तक यहाँ से नहीं निकाला गया है।
Uh, it is not any any uh, justification if they say there are a lot of uh, Afghans who were working with uh, uh, foreign troops and they are still there, they have not been evacuated.
उनके लिए एक विकल्प है, हम उनके लिए कोई मुसीबत नहीं खड़ी कर रहे। अगर उनके पास America का दिया हुआ पासपोर्ट है तो वो किसी भी वक्त यात्री विमान लेकर यहाँ से जा सकते हैं और ये उनका अधिकार है।
There is an option open for them. We are not creating any hurdle in their way.
हम तो चाहते हैं कि वो Afghanistan में ही रुकें और देश के निर्माण में मदद करें।
If they have a passport in the US or uh, issued by uh, US to them, they can go to commercial flight anytime uh, they want to go.
यहाँ उनके जान माल को कोई खतरा नहीं है। इसके बावजूद अगर वो जाना चाहते हैं तो वो ज़रूरी दस्तावेज दिखाकर Afghanistan छोड़ सकते हैं।
तो तालिबान चाहता है कि America 31 अगस्त तक Afghanistan छोड़ दे। उनके प्रवक्ता ने यह भी कहा कि अगर America 31 अगस्त तक Afghanistan से अपने सैनिकों को नहीं हटाता तो इसके काफी गंभीर परिणाम होंगे, जिसका फैसला तालिबान के नेता ही करेंगे। एक तरफ Afghanistan के हजारों लोग देश छोड़कर जा रहे हैं, दूसरी तरफ देश में रुकने वाले लोग अपने भविष्य को लेकर चिंतित हैं, खासतौर से महिलाएं। तालिबान ने कहा है कि शरिया कानून के मुताबिक महिलाओं को उनके हक मिलेंगे, पर कई लोगों को चिंता इस बात की है कि महिलाओं को काम पर जाने और लड़कियों को स्कूल जाने से रोक दिया जाएगा। बीबीसी संवाददाता सिकंदर किरमानी की रिपोर्ट देखिए, जिसकी कुछ तस्वीरें आपको विचलित कर सकती हैं।
जब तालिबान ने काबुल पर कब्जा किया तो यहाँ के तमाम लोग डर गए।
نامتان؟
लेकिन युवा पत्रकार रोवेना ने फैसला किया कि वो अपने यूट्यूब चैनल के लिए तालिबान से बात करेंगी।
آغاز تمرینات بالینگ.
ये आखिरी वीडियो था जो उन्होंने अपलोड किया। उन्हें नहीं पता कि अब तालिबान उन्हें काम करने देंगे या नहीं। फिलहाल कई दफ्तरों में महिला कर्मचारियों को घर पर ही रहने को कहा गया है। कई कामकाजी महिलाएं डर की वजह से काम छोड़कर भाग गईं।
چگونه؟ آیا
क्या तालिबान काम करने की इतनी सी भी आज़ादी देगा? कहना मुश्किल है। ये तालिबान के कब्जे से पहले का वीडियो है।
अगर हक मा दादा शव।
मुझे अपने काम से बहुत प्यार है और मैं ये करते रहना चाहती हूँ। मुझे उम्मीद है कि तालिबान मुझे काम करने देगा, वरना मुझे देश छोड़कर कहीं और जाना पड़ेगा।
पिछली बार साल 1990 में जब तालिबान सत्ता में था, तब न महिलाओं को काम करने की इजाज़त थी और न लड़कियों को स्कूल जाने की। आज भी तालिबान पत्थरों और कोड़ों से मार डालने की सज़ा की बात करते हैं। आज भी तालिबान के राज में आप कुछ महिलाओं को काबुल में बाहर निकलते देख सकते हैं। हालांकि पहले के मुकाबले इनकी तादाद कम हो गई है। कई तो डर की वजह से बाहर नहीं निकलती। अभी तक इन्हें बुर्का पहनने या किसी पुरुष के साथ ही घर से निकलने का फरमान नहीं सुनाया गया है, लेकिन कब ऐसा हो जाए पता नहीं।
Been trying to speak to
मैंने यहाँ कई महिलाओं से बात करने की कोशिश की, पर उनमें से ज़्यादातर कैमरे पर नहीं आना चाहती। ये कोई नई बात नहीं है। हालांकि एक महिला ने बात की और कहा कि उन्हें भविष्य की चिंता तो है, पर तालिबान के बारे में कुछ भी बोलने से उन्हें अपने लिए खतरा महसूस होता है।
Taliban.
नजर به
भले ही नए कायदे कानून लागू ना हुए हों, लेकिन डर की वजह से महिलाओं के कपड़े पहनने का तरीका बदल रहा है।
در این اواخر نمی چند.
इस दुकानदार ने बताया कि कोई अब जीन्स नहीं खरीद रहा, इसकी जगह लोग हिजाब और परंपरागत ढके हुए कपड़े खरीद रहे हैं। कईयों को तालिबान को लेकर शंकाएं हैं, पर रविवार को तालिबान ने काबुल के मेयर के दफ्तर में महिला कर्मचारियों को काम पर वापस आने को कहा। ये महिला उनमें से एक हैं जो वापस आईं।
वो कहती हैं, तालिबान ने हिजाब पहनने के लिए कहा है, लेकिन मैं तो पहले से ये पहनती हूँ। महिला अधिकारों को लेकर अपने वादों पर तालिबान की स्थिति कभी साफ नहीं रही है। कुछ इलाकों में उन्होंने 12 साल से ज़्यादा उम्र की लड़कियों के स्कूल जाने पर रोक लगा दी है। जो लोग तालिबान के खिलाफ अलग अलग प्रदर्शन कर रहे हैं, उनमें Afghanistan की लड़कियां भी शामिल हैं।
Most of the Taliban
Fauzia कूफी भी अभियान चलाती रही हैं। वो तालिबान के साथ बातचीत करने वाली टीम की भी सदस्य हैं।
A lot of women actually
बहुत सी महिलाएं मुझसे संपर्क करती हैं, मुझे संदेश भेजती हैं या मुझसे मिलने आती हैं। या तो वो इससे बाहर निकलने का रास्ता ढूंढ रही हैं या फिर कुछ अलग चाहती हैं। वो सुरक्षा ही नहीं बल्कि बेहतर देश की उम्मीद करती हैं। उनके पास अभी कुछ नहीं है, पर मुझे गर्व है कि वो इसके लिए संघर्ष को तैयार हो रही हैं।
to resist.
कईयों को ये फिक्र भी सता रही है कि तालिबान ने भले अभी महिलाओं को पढ़ने और काम करने देने का वादा किया है, लेकिन एक बार दुनिया की नज़र उनसे हटी तो वो सख्त रूप सामने आएगा। अभी का वक्त गहरी अनिश्चितता का वक्त है।
तो वहीं जद्दोजहद काबुल एयरपोर्ट पर भी है। देखिए बीबीसी के अंतर्राष्ट्रीय मामलों की संवाददाता लीज टूसेट की रिपोर्ट।
It hits you as soon as you put your foot on the tarmac of this airfield, the intensity and the urgency.
हवाई पट्टी पर कदम रखते ही आपको अंदाजा हो जाता है कि हालात कितने गंभीर हैं। आप काबुल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर किसी भी तरफ निगाह दौड़ा लीजिए, आपको कतार में खड़े अफगान और विदेशी लोग दिखाई देंगे। ये लोग सैन्य विमानों में चढ़ रहे हैं जो इन्हें ना सिर्फ इनके मुल्क बल्कि इनकी मौजूदा जिंदगी और पहचान से भी दूर ले जाएंगे, जिस पर ये गर्व करते हैं। ये लोग सब कुछ पीछे छोड़कर जा रहे हैं। इन्हें नए सिरे से शुरुआत करनी होगी।
Leaving everything behind to start from scratch.
Today is the day that a generation of Afghans
आज के दिन Afghanistan की एक पूरी की पूरी पीढ़ी ने अपने ख्वाबों और जिंदगियों को दफन कर दिया है। अपने विरोधाभासों के बावजूद ये शहर हमारा घर है। हम यहीं पले बढ़े हैं। हम उम्मीद करते हैं कि तालिबान और बाकी सब भी अतीत से सबक लें। मैं उम्मीद करता हूं कि हम ये साबित कर पाएं कि हम बंदूकों और टैंकों को पीछे छोड़कर उस राह पर आगे बढ़ सकते हैं जहां हर कोई खुद को देख सके।
towards a road where everyone can see themselves.
This urgent evacuation is one that no one
इतनी जल्दबाजी में लोगों को निकाले जाने की ना तो किसी को उम्मीद थी, ना कोई ऐसा चाहता था और ना कोई इसे भूल पाएगा। बताया जा रहा है कि इस हवाई पट्टी पर दस हजार से ज्यादा, शायद चौदह हजार अफगान और विदेशी नागरिक विमानों में चढ़ने का इंतजार कर रहे हैं जो उन्हें Afghanistan से बाहर ले जाएंगे। इसके अलावा भी हजारों अफगान बदहवासी में एयरपोर्ट की ओर बढ़ रहे हैं जो इन विमानों पर चढ़ जाना चाहते हैं। यात्रा करते समय अफगान एक दूसरे से कहते हैं, सफर खुश, यानी आपकी यात्रा शुभ हो। इनमें से कई अब राहत महसूस कर रहे होंगे। इनमें से कईयों को अंदर आने के लिए लंबा इंतजार करना होगा।
ये लोग अंदर आने की कोशिश कर रहे थे। इसमें कुछ दिनों का वक्त लगा, क्योंकि बाहर खड़े लोगों के बीच खूब धक्का मुक्की हो रही थी। छोटे छोटे बच्चे, परिवार जो नहीं जानते कि इनकी आगे की ज़िंदगी कैसी होने वाली है।
Not knowing what kind of life they're heading to.
वक्त एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद आपको मिलवाएँगे भारत की पैराशूटर रूबीना फ़्रांसिस से। एक छोटा सा ब्रेक, तुरंत लौटते हैं। आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया में आपके साथ Payal Bhuyan. हैती में भूकंप और तबाही को एक सप्ताह बीत चुका है, लेकिन यहाँ कई इलाकों तक अब भी मदद नहीं पहुँच पाई है। भूकंप से 2000 से ज्यादा लोग मारे जा चुके हैं। देखिए बीबीसी संवाददाता जेम्स क्लेटन की रिपोर्ट।
ले आंगले के इस छोटे शहर में पहुँचना आसान नहीं है। इसके लिए उन गांवों से गुजरना पड़ता है जहाँ भूकंप ने तबाही मचाई है। यहाँ उस चर्च का मलबा ही बचा है जिसमें सामूहिक नामकरण होने वाला था। यहाँ लोग जमा हो ही रहे थे, तभी भूकंप आ गया।
Mwen santi
डाफका उस दिन बहुत खुश थीं, उनकी भी बच्ची का नामकरण होना था।
Veye nan maten.
Church के अंदर काफी लोग बैठे थे। जैसे ही भूकंप आया सब लोग भागने लगे, लेकिन दोनों ओर लोग भरे हुए थे। मैं अपनी बच्ची को उठाकर निकलने ही वाली थी कि तभी मेरे ऊपर मलबा आ गिरा।
डाफका बुरी तरह जख्मी हुई पर बच गईं। उनकी बेटी ईस्टर ने उनकी बाहों में दम तोड़ दिया।
E nou te atache anpil.
मैं कभी उससे अलग नहीं रही। जब चर्च गई तो हम दो थे, पर मैं वापस अकेले आई।
ये शहर उन 22 लोगों की मौत के गम में डूबा है जिनमें कई बच्चे थे। भूकंप ने यहाँ के लोगों को जो जख्म दिए हैं वो शायद ही कोई भर सकता है।
और अब बात कल से टोक्यो में शुरू होने जा रहे पैरालंपिक्स की। मध्य प्रदेश की पैराशूटर रूबीना फ़्रांसिस पैरालंपिक्स में भारत का प्रतिनिधित्व करने जा रही हैं। पैसों और जागरूकता की कमी के कारण रूबीना के माता-पिता उनके पैरों का इलाज नहीं करा पाए, लेकिन फिर शूटिंग के खेल ने उनका हाथ थामा। रूबीना से बात की बीबीसी संवाददाता वंदना ने।
Olympics को लेके किस तरह के ड्रीम्स लेके जा रही हैं?
इस ओलंपिक के लिए I want I want my hundred percent two hundred percent कि मैं अच्छा खेलूं, अच्छा परफॉर्म करूं, कि वहां से अगर मैं इफ इन केस मैं मेडल के नहीं भी आती हूँ तो मेरे अंदर एक सेटिस्फैक्शन हो कि मैं अगले जो चार साल बाद, तीन साल बाद जो होने वाला है उसमें मैं लेकर ही आऊँ medal. For preparing for a long term, not for a short term.
शूटिंग में जाना है या स्पोर्ट्स में जाना है, ये ये एक थॉट कहाँ से आया होगा आपको?
हमारे लिए बहुत नया था कि गोली चलाना, बंदूक पकड़ना बहुत नया था। 2017 में सिलेक्शन ट्रायल्स हुए, उसमें मैंने फ़र्स्ट इंटरनेशनल खेला था मैंने, तो ऐसे मेरी इंटरनेशनल की जर्नी चालू हो गई। मैंने जो परस्यू किया है शूटिंग, वो बहुत ज़्यादा ही एक्सपेंसिव है, जो मेरे पेरेंट्स नहीं अफोर्ड कर सकते थे। मेरे पापा तो मैकेनिक हैं, जबलपुर में ही वर्क्स, वहीं पे काम करते हैं, और मेरी मम्मी नर्स है हॉस्पिटल में। बैकग्राउंड का बोलूँ तो मैम इट्स लाइक इतना अच्छा नहीं है, बट हाँ they never say no to me. I can say उनसे ज़्यादा रिच कोई नहीं हो सकता।
आपकी जो डिसेबिलिटी है वो किस तरह की है और एक, एक पैराशूटर होने के नाते क्या एक्स्ट्रा चैलेंजेस रहे हैं या रहते हैं करियर में?
मुझे जो प्रॉब्लम है वो बाय बर्थ है। सो it's by birth, it's not a polio जो जर्नी एक पैरा को हो जाती है, तो इट्स नॉर्मल। तो ये ठीक भी हो सकता था, बट इट्स लाइक वी हमारे पास सफिशिएंट पैसे नहीं थे, आ, नहीं था इतनी अरेंजमेंट, उस, उस समय नॉलेज भी नहीं थी। कोई बात नहीं, इतना पैरा भी कर रही हो तो I am happy. अगर आप कंपेयर करो तो एक नॉर्मल एथलीट होता है, उसके हाथ पैर सब कुछ होते हैं, ही ही स्टैंड्स, दोनों पैर पे खड़ा होता है, उसके दोनों हाथ होते हैं, वो अपनी प्रॉपर बॉडी का बैलेंस रख के पर्टिकुलर पर्सन शूट करता है। बट जब एक पैरा एथलीट की बात आती है तो उसमें डिफरेंस ये हो जाता है, उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ी तो होती होती है, ऊपर नीचे उसका पैर बैलेंस ना हो, उसका एक हाथ ना हो, ये अफेक्ट करती हैं चीजें। अभी तक हम नहीं आगे बढ़ पाए हैं कंपेयर करें तो नॉर्मल एथलीट से, क्योंकि अभी कुछ ही टाइम हुआ है हमें आए हुए मैदान में और कुछ करके दिखा रहे हैं हम, और वो बहुत टाइम से कर रहे हैं, तो डिफरेंस हो जाता है। जितनी मेहनत करते जाओगे, जितना स्ट्रगल करते जाओगे, तो आपको उतना ही मीठा फल मिलता जाएगा।
वक्त एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद देखिए क्यों की जा रही है केन्या में जानवरों की अब तक की सबसे बड़ी गणना। एक छोटा सा ब्रेक, तुरंत मिलते हैं। आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया में आपके साथ Payal Bhuyan. अब बात कीनिया की, जहां चल रही है ऐतिहासिक गणना, जहां पूरे देश के जमीन और पानी में रहने वाले जानवरों की गिनती की जा रही है। ऐसा Wildlife टूरिज्म और संरक्षण के नए प्लान को ध्यान में रखकर किया जा रहा है। कीनिया में कई विलुप्त होने वाले वन्य जीव पाए जाते हैं, तो किस तरह हो रही है इनकी गणना, देखिए बीबीसी की इस रिपोर्ट में।
कीनिया में जानवरों की अब तक की सबसे बड़ी गणना हो रही है। आसमान से शोधकर्ता देश के जनजीवों को रिकॉर्ड करेंगे और उन्हें होने वाले खतरों को भी आंकेंगे, जिसमें संरक्षित इलाकों में इंसानी गतिविधियां शामिल होंगी। प्लेन से गणना करना उन कई तरीकों में से एक है जिन्हें कीनियाई Wildlife सर्विस पूरे देश के जनजीवों की गणना करने के लिए इस्तेमाल कर रहा है। रेंजर जमीला जमीन पर तैनात हैं और उन्हें हाथियों की गणना करनी है, पर इन घने जंगलों में हाथी छुपने में माहिर होते हैं, तो शोधकर्ता उनके मल का सहारा लेकर गणना करते हैं।
We were taught how to see the.
हमें सिखाया गया है कि कैसे आप मल को देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो ताज़ा है या फिर 24 घंटे पुराना है और अगर मल ताज़ा है तो उसका रंग भी काफ़ी अलग होता है।
कीनिया में पहले भी कई Wildlife सर्वे किए गए हैं, पर ऐसा पहली बार हो रहा है कि कीनिया जमीन और पानी में रहने वाली सभी प्रजातियों की गिनती करने की कोशिश कर रहा है।
Particularly, the census has been done on the.
ये गिनती खतरे में पड़ी प्रजातियों को ध्यान में रखकर की जा रही है, जैसे कि हाथी, गैंडे और दूसरे जानवर। लेकिन हमें ठीक से नहीं पता कि हमारे यहाँ कितने जिराफ, पैंगोलिन या फिर जेब्रा हैं।
समुद्री संरक्षण के लिए भी ये गणना अहम है। कीनिया के मरीन पार्क्स सालाना अरबों डॉलर्स की कमाई करते हैं, पर सरकार मानती है कि वो इससे कहीं बेहतर कमा सकते हैं। मरीन डेटा के इस्तेमाल से वो देश की उस ब्लू इकोनॉमी में तेजी लाना चाहते हैं जिसमें समुद्री संसाधनों की मदद से रोजगार के अवसर पैदा होंगे।
Conservation is very central to.
संरक्षण ब्लू इकोनॉमी के लिए बहुत जरूरी है। आपको अपने पर्यावरण का रखरखाव बेहतर तरीके से करना होगा और ऐसी जानकारी से आपको उन इलाकों के बारे में पता चल जाएगा जिन्हें आपको इंसानी दखल से दूर रखना है।
ये कीनिया की अब तक की सबसे बड़ी जानवरों की गिनती है, जिसके नतीजे भविष्य की संरक्षण रणनीति और आने वाली पीढ़ियों के लिए मददगार साबित होंगे।
तो उम्मीद है कि वन्यजीवों और मरीन लाइफ्स की इस गिनती से उन्हें सुरक्षा मिले और Wildlife टूरिज्म को भी फायदा पहुंचे। कार्यक्रम से जुड़े किसी भी टॉपिक पर आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है एट Payal Bhuyan. आज के लिए बस इतना ही।